तो दोस्तों सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को ऑल पर प्रेस कर दीजिए। आप लोग को मिल सकता है एक बड़ा सा स्मार्टफोन, क्योंकि हमारे चैनल पे काफी बड़ा गिव अवे चल रहा है। तो यार अगर आपके भी पास Free Dish का बॉक्स है और आपका जो रिमोट है हो, हो चुका है खराब, कोई भी रिमोट आपके सेटअप बॉक्स में काम नहीं कर रहा है और आपको कोई इमरजेंसी है अभी चैनल बदलने की, सिग्नल चेक करने की, तो यार दोस्तों आप अपने मोबाइल से ही चैनल बदल सकते हो, आवाज़ कम ज़्यादा कर सकते हो या फिर सिग्नल चेक कर सकते हो, यानी कि आप अपने मोबाइल को ही रिमोट बना सकते हो। यहाँ पर देख सकते हो हमारे मोबाइल में कितने सारे रिमोट से और इस एप्लीकेशन को आप लोग को कैसे इंस्टॉल करना है, कैसे यूज करना है, सबसे आसान तरीका बताने वाला हूँ, जिससे कि आप अपने मोबाइल से ही चैनल बदल सकते हो। तो अगर आपका भी रिमोट कंट्रोल खराब हो चुका है तो भैया ये वीडियो सिर्फ आप लोगों के लिए है। तो चलिए सबसे पहले मैं आप लोग को दिखा देता हूँ। तो दोस्तों अभी हम आ चुके हैं हमारी मोबाइल की स्क्रीन पर और यहाँ पे बैक में आप देख सकते हो टीवी स्क्रीन। अभी हम मोबाइल से चैनल बदल रहे हैं और वहाँ पे टीवी पे आप देख सकते हो चैनल भी बदल रहे हैं। तो इस तरह से दोस्तों आप भी अपने मोबाइल से चैनल्स को बदल सकोगे, अपने मोबाइल से ही आवाज़ कम ज़्यादा कर सकते हो, सिग्नल चेक कर सकते हो मोबाइल पर ही। दोस्तों काफ़ी सारे ऐसे यानी कि सेम जैसा आपका रिमोट होता है वैसे ही आपका रिमोट बन जाएगा आपके मोबाइल पर। तो ये सब आप लोग को कैसे करना है, कैसे आप लोग को यहाँ पे सेटिंग करना है, चलिए मैं बता देता हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों आप लोग को क्या करना है, अपना मोबाइल ले लेना है, उठा लेना है और प्ले स्टोर को करना है ओपन। प्ले स्टोर को ओपन करते ही दोस्तों यहाँ पर प्ले स्टोर पर आप लोग को सबसे पहले सर्च करना है। यहाँ पे आप लोग को बता दो Free Dish remote, इस तरह से दोस्तों आप लोग को सर्च कर लेना है। तो चलिए मैं आप लोग को करके बता देता हूँ। Free Dish remote जैसे ही सर्च करोगे आपके सामने ये वाला एप्लीकेशन आ जाएगा। यहाँ पे देख सकते हो DD free dish remote control. बस यहाँ पे दोस्तों आप लोग को क्या करना है, इस एप्लीकेशन को आप लोग को ओपन करना है। जैसे ही दोस्तों आप इस एप्लीकेशन को ओपन करते हो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। आपको जो भी रिमोट पसंद आता है उसे आप लोग चूज करना, क्योंकि इस एप्लीकेशन में आप लोग को काफ़ी सारे रिमोट्स मिल जाते हैं। थ्री डॉट पर क्लिक करते हो तो TV remote, buy remote, free TV box ऐसे ऑप्शन मिलते हैं। और यहाँ पे दोस्तों इधर भी आप लोग को थ्री डॉट पर कुछ ऑप्शन मिल जाते हैं। यहाँ पे कितने सारे रिमोट से आप देख सकते हो, जैसा भी आपका रिमोट होगा उसे आप चूज कर लेना। 36 टोटल रिमोट आप लोग को यहाँ पे मिल जाते हैं। और इसे यूज कैसे करना है चले बता देता हूँ। तो कुछ नहीं दोस्तों, जो भी रिमोट आप लोग को पसंद आएगा उसे आप लोग को सिर्फ एक बार टच करना है, वो बड़ा हो जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हो इस तरह से बड़ा हो जाएगा। अब यहाँ पे आप लोग को चलाना यानी कि यूज करना बिल्कुल आसान है।
बस आप लोग को यहाँ पे बटन्स पर टैप करना है और आपके जो चैनल से वो बदलना शुरू हो जाएंगे, आवाज़ कम ज़्यादा आराम से हो जाएंगे। तो इस तरह से दोस्तों आप अपने मोबाइल को ही रिमोट बना सकते हो। यहाँ पर सिग्नल का, मेनू का, ऑडियो का, आवाज़ कम ज़्यादा करने का, ओके का बटन, सारे के सारे यानी कि सेम रिमोट की तरह ही आप लोग को यहाँ पर मिलते हैं। तो अगर आप लोग को इस एप्लीकेशन को डाउनलोड है करना है तो मैंने आप लोग को बता दिया है कि किस तरह से आप लोग को प्ले स्टोर पर जाके डाउनलोड कर।